आज दिनांक है 14 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है, श्रावण मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि द्वादशी है और आज का वार है शुक्रवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो रोहिणी नक्षत्र रात्रि दस बज के छब्बीस मिनट तक है, आगे मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। योग गंड है सुबह आठ बज के छब्बीस मिनट तक, आगे वृद्धि योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ और योग कारक है, इसका सदुपयोग कीजिए। करण तैतिल है शाम सात बज के अट्ठारह मिनट तक, आगे गर करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के बत्तीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के इक्कीस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह साढ़े दस बजे से लेकर दोपहर बारह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं होते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के उनसठ मिनट से दोपहर बारह बज के चौवन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह आठ बज के अट्ठारह मिनट, सुबह नौ बज के तेरह मिनट, फिर दोपहर बारह बज के चौवन मिनट और एक बज के उनचास मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पश्चिम की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो इसका परिहार करके निकले। परिहार बहुत सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़े से जौ या राई के दाने खा के पांच कदम पीछे चलिए और भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान कीजिए, प्रार्थना कीजिए और इस दिशा की यात्रा शुरू कर दीजिए। यात्रा मंगलमय रहेगी, शुभ रहेगी, सुरक्षित रहेगी, कार्य सिद्ध होगा और दिशाशूल आपको परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के तीस मिनट से सुबह दस बज के तीस मिनट तक, फिर दोपहर बारह बज के तीस मिनट से दोपहर दो बजे तक और फिर शाम को पांच बज के चालीस मिनट से शाम सात बज के बीस मिनट में। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ और योग कारक है। तो अच्छे कार्य करें, अच्छे एफर्ट्स करें, तो इन समय में करेंगे ज्यादा अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। आज की चंद्र राशि दर्शकों वृष है, यानी चंद्रमा अपनी उच्च राशि वृष से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले रहेंगे आज धन लाभ की स्थिति में। वृष राशि वाले अपने ग्रूमिंग पे देंगे बहुत ज्यादा ध्यान, कुछ आत्ममुग्धता की स्थिति बन सकती है, ज्यादा ज्यादा अपने पे ध्यान देकर पूरा दिन निकाल सकते हैं। मिथुन राशि वाले आज कोई मोटा पैसा इन्वेस्ट ना करें, बड़ा नुकसान संभव है। कर्क राशि वालों को हर स्थान से मिलेगी सफलता, कोई मनोकामना भी हो रही है आपकी पूरी। सिंह राशि वाले कैरियर में पा सकते हैं शुभ सूचना। और कन्या राशि वाले किसी धार्मिक स्थान या किसी आश्रम में जाने का करेंगे विचार। तुला राशि वाले स्वास्थ्य का ध्यान रखें, विशेषकर वे लोग जिनको डायबिटीज है। और वृश्चिक राशि वाले अविवाहितों को मिलेगा योग्य विवाह का प्रस्ताव।
धनु राशि वाले ध्यान रखें कि आज किसी को धन दिया तो वापस नहीं आएगा। मकर राशि वाले पाएंगे संतान संबंधित शुभ सूचना और कुंभ राशि वाले अपने भाई बंधुओं से मिल रहे सहयोग से होंगे प्रसन्न। मीन राशि वालों को पराक्रम में वृद्धि होती हुई दिखेगी। बहुत ही अच्छा दिन आपका बीतेगा। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर श्लोक शास्त्रों में आता है जिससे बहुत ही गूढ़ सूत्र और जीवन का सार हम समझ सकते हैं, इसलिए ध्यान से समझिएगा। ये इस प्रकार है कि यौवनम जीवनम चित्तम छाया लक्ष्मीश्च स्वामिता चंचलानी षडेतानी ज्ञात्वा धर्मरतो भवेत। इसका अर्थ यह है कि यौवन यानी कि ये जो जवानी है, युवावस्था है, जीवन, चित्त, छाया, लक्ष्मी और सत्ता, ये छह वस्तुएं या ये छह तत्व ये चंचल हुआ करते हैं। ऐसा समझकर धर्मरत रहना चाहिए, यानी धर्म में अडिग रहना चाहिए। इस संसार में धन, जीवन, यौवन ये सभी अस्थिर है। आपका बुढ़ापा और मृत्यु निश्चित है, ये आएगा ही आएगा। चित्त भी क्षण क्षण में अस्थिर रहता है, यानी आपका मन जो है कभी कुछ सोचने लगता है, कभी कुछ, तो ये अस्थिर है। और लक्ष्मी तो चंचला ही है, सदैव एक सी किसी की नहीं रही। और सत्ता की स्थिति ये है कि आज किसी की है और कल किसी और की। पहले बड़े बड़े राजा महाराजा होते थे जिनके परिवार कुल आज बिना पहचान के सामान्य जीवन जी रहे हैं। ऐसे ही पुत्र और स्त्री भी अस्थिर हैं। जो आपके साथ रहने वाला पुत्र है जिसे आप बहुत स्नेह कर रहे हैं, हो सकता है कल अपना वो नया संसार बसा ले। तो फिर स्थिर क्या है? तो हमारे शास्त्र कहते हैं धर्म एको ही निश्चल है, यानी एकमात्र धर्म ही है जो कि स्थिर है। इसलिए धर्म के मार्ग पर अविचल रहें और अपने जीवन में जो नियत कर्तव्य है हमारे या हमारी कुल परंपरा के अनुसार जो हमें पूजन पद्धति, इष्ट कुल देवी देवता मिले, जो हमारे आयु के अनुसार या हमारे कर्तव्य कर्म के अनुसार हमारे जो कर्म मिले हमें, उन्हें करते रहें, तो वो हमारा धर्म है, उस पर स्थिर रहेंगे तो इस लोक में भी कल्याण है और परलोक में भी निश्चित कल्याण है। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशेष उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान आपको करके देंगे और जिन्हें करके असफलता और अड़चनों को आप बहुत पीछे छोड़ते हुए जीवन में सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से, कॉन्फिडेंस के साथ अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करेंगे उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है आज आप सब लोग भगवान शिवजी पर केसर और चंदन का इत्र अर्पित कर 21 माला इस विशेष मंत्र की जाप करें। मंत्र है शिव गुरु रामाय नमः शिवाय, शिव गुरु रामाय नमः शिवाय। फिर वापसी में एक बिना कटा फटा एकदम साफ बरगद का पत्ता लेते आए, यानी इसमें ना छेद हो ना कटा हुआ हो, अपने घर लेके आए। अब उस पत्ते पर अच्छे से चंदन का लेप करके कुमकुम से उस पर एक स्वास्तिक बनाए और अपने पूजा स्थान पर रख दे। पंद्रह दिन बाद इसके, इसको उसी बरगद की जड़ के अंदर जाके उसमें मिट्टी में गाड़ के आना है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो जो आने वाला वर्ष है सुख शांति से, ईश्वरीय कृपा से बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। आप करके देखिए, जीवन का आनंद लीजिए।
ऐसे दर्शकों, जीवन में यदि कर्ज की समस्या बहुत बढ़ती जा रही है, आय के साधन कम होते जा रहे हैं, आर्थिक स्थिति सुधरने के स्थान पर और ज्यादा बिगड़ती जा रही है, तो ऐसे में समझ जाइए कि आपकी जन्म पत्रिका में धन से संबंधित जो भाव हैं उनके अधिपति पीड़ित हैं, यानी सेकंड हाउस एक्यूमुलेटेड धन का यानी इकट्ठा किए हुए धन का, और इलेवेंथ हाउस यानी सोर्स ऑफ इनकम का। जब ये खराब हो जाते हैं तो फिर धन आना बंद हो जाता है। तो किन्हीं योग्य ज्योतिषी से कुंडली का विशद अध्ययन अवश्य करवाइए, ग्रहों की अनुकूलता के उपाय कीजिए, साथ साथ आप शरण लीजिए माता लक्ष्मी की। माता लक्ष्मी के नित्य पंचोपचार से पूजन करें। माता के समक्ष एक चांदी का सिक्का, ग्यारह कमल गट्टे, ग्यारह पीली कोड़ी, ग्यारह गोमती चक्र रखें, एक शीशी गुलाब के इत्र की रखें और हो सके तो नित्य गुलाब की एक बढ़िया माला भगवती को अर्पित करें। फिर सत्ताईस दिन नित्य पांच माला आप इस विशेष मंत्र की जाप करें। सत्ताईस दिन बाद सभी सामग्री यानी चांदी का सिक्का, गोमती चक्र, कौड़ी, कमल गट्टों को एक लाल वस्त्र में बांधकर इत्र के समेत अपने धन स्थान पर रख दें। आप स्वयं आश्चर्यचकित हो जाएंगे इस मंत्र साधना का प्रत्यक्ष प्रमाण और इसका प्रभाव देखकर। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: महालक्ष्मी नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम सुरेश्वरी हरिप्रिय नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम दयानिधे। मंत्र फिर से समझते हैं। महालक्ष्मी नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम सुरेश्वरी हरिप्रिय नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम दयानिधे। पांच माला कीजिए सत्ताईस दिन और खुद देखिए कैसे जीवन बदलता है। ऐसे ही दर्शकों, लगातार भाग्य के अवरोधों से जो लोग परेशान हो चले या जिनकी जन्म पत्रिका की दशा विपरीत चल रही है या लगातार जीवन में एक के बाद एक समस्याएं आई जा रही है, तो ऐसी स्थिति में आप शरण लीजिए महादेव की। महादेव ओघड़दानी है और जो रीझ जाए तो क्षण मात्र में आपकी सारी समस्याओं का समाधान कर देते हैं। करना सिर्फ यह है कि नित्य ब्रह्म मुहूर्त में आप उठें, नहा धोके स्नान करके शुद्ध वस्त्र पहनकर आप शिवालय जाएं, वहां मीठे दही और फिर दूध और फिर गंगा जल से शिव जी का अभिषेक करें। फिर अपने भाग्योदय और शिव कृपा प्राप्ति का निवेदन करके नित्य पांच माला का जाप आपको इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र का करना है। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम नमः शिवाय शुभम शुभम कुरु कुरु शिवाय नमः ओम। मंत्र को फिर से समझते हैं। ओम नमः शिवाय शुभम शुभम कुरु कुरु शिवाय नमः ओम। आप इस प्रकार की साधना को करते करते जब आपको कुछ दो महीने तीन महीने बीतेंगे, आप खुद अपने जीवन में प्रत्यक्ष शिव कृपा का अनुभव करेंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। आगे से आगे आपके सारे कार्य बनने लगेंगे, जीवन की सफलता की ओर आप बहुत तेज गति से अग्रसर होंगे और कहां परेशानियां रह गई, कहां अड़चने रह गई, आपको दिखेगा भी नहीं। तो दर्शकों, ये थे वो विशिष्ट उपाय जो आपकी मनोकामना भी पूरी कर रहे हैं और आपकी बड़ी-बड़ी समस्याओं का अंत भी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक राकेश अरोड़ा जी की गंगानगर से। उनतीस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी का इनका जन्म है, दोपहर बारह बज के ग्यारह मिनट। और इनका प्रश्न है कि किसी मामले में फंसाया जा रहा है, कब तक सही होगा?
देखिए राकेश जी, आपके लग्नेश शुक्र के साथ राहु बैठा है आय भाव में और इन पर मंगल की चौथी दृष्टि है, तो ऐसे में धन संबंधित और स्त्री से संबंधित लांछन लगने के, षड्यंत्र होने के पूरे पूरे योग बनते हैं। तो आप राहु और मंगल की शांति करवाइए जल्दी से जल्दी। और अभी शुक्र में राहु का ही प्रत्यंतर चल रहा है जो कि फरवरी 2024 तक रहेगा, तो उसके बाद ही आप इस समस्या से पूरी तरह निकल पाएंगे, क्योंकि जैसे ही इस राहु की एंट्री हुई थी शुक्र की महादशा में, तभी आप इस समस्या में फंसे थे। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक प्रमोद कक्कड़ जी की अजमेर से। 24 सितंबर 1983 का इनका जन्म है, दोपहर बाद चार बज के सोलह मिनट अजमेर। प्रश्न किया है, व्यापार क्या करें अभी जॉब में। देखिए प्रमोद जी, आपको मेटल, मशीनरी, पशु आहार, चमड़ा, प्लास्टिक, स्क्रैप, इस तरह की चीज़ों का काम बहुत अच्छा रहेगा। आप व्यापार कर भी सकते हैं क्योंकि ऐसा आपके जन्म पत्रिका में योग है। सबसे अच्छा रहेगा कि आप अगले वर्ष अगस्त से, यानी अगस्त 2024 से अपना व्यापार शुरू करें। अभी करते भी हैं शुरू तो अपनी नौकरी बिल्कुल ना छोड़ें अगस्त 2024 तक, नहीं समस्या आ सकती है। शुक्र और बुध के जाप करवा लीजिए और एक पन्ना और एक व्हाइट ओपल या फायर ओपल आप पहन लीजिए, तो इससे भाग्योदय भी होगा, व्यापार में भी आसानी रहेगी। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। और जो ज्ञान चर्चा हमने की, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे, जिससे जीवन धीरे धीरे शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि आप जब हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण हो और आपकी मनोकामना पूर्ति अवश्य हो। साथ ही एक निवेदन कि इस श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में कीजिए और जो साक्षात ये प्रकट हमारे सामने जो ये प्रकृति है, ये भगवती है, इसकी सेवा अवश्य कीजिए। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करें। जय आदिशक्ति।